इस यूद्ध ने अकबर स्वायम नहीं आये थे उन्होंने अमेर जैतु के राजा मांसिन को अपना सेहावती बाना तर भेजा था हल्दी घांडी का युद्ध पांच किलो मिटर लंबे और दो सुम मिटर चौरे च्छेतु में गुआ आप उक सखी से लखाले में ख़ए हैं सब्रहाले से 200 मिटर की दूरी पर चेतक की समाधी है जहां पर महाराना प्रताब के स्वामी भड़ बोड़े चेतक को दफनाया गया था यहां से दो किलो मिटर की दूरी पर हल्दी घाडी तर रहा है इस दर्रे के विशेशना है कि यहां की प्राकितिक मिट्टी वपथरों का रंग हल्दी जैसे पीले रंग का है इस दर्रे के चाहों तरफ महाराना प्रधाप की भील आविवासी सेना राना कुंजा के नेत्रिक्व में तैनाप थी ये सेना तीर भाले पत्थर चलाने में कुशन थी यहां से तीर किलोमेटर की दूली पर शाखिवार है जिसमें मुगल सेना का पड़ा था मुगल सेना 18 जून 1526 इसली को प्राते सूर्योग्रे के साथ निवार की राजमानी गोगंदा की तरफ आगे बढ़ने लगी तो उन पर महाराना प्रधाप की सेना उने अक्रमाण किया और उन से गुरिला पत्थी सेविद किया यह आक करने अतना तेज था कि जिससे मुगल सेना में भग्दर मच्ट है तरफ ना पत्थी सेनाओं ने मुगल सेना को यहां से तीन किलोमेटर दूर पीछे सम्तर छोत्र में जहां भी खम्नोर गाउने वहां तक खदेर दिया इसी खम्नोर गाउं के पास बनास नदी के पास सम्तर मैदान में साथ गंडे का भ्यानक युग हुआ इस युग में दोनों पक्षों से कुल अठारा हजार सेनी मारे गए जबे यह इसमात हुआ तो बहाँ पर मांसुनी पसाथ हुए और वहां पर कटी हुई गाशे और खून ने पानी में मिलकर एक तलाई का रुप दे लिया इतरास का लुप इस तलाई को रख तलाई का नाम दिया इस विद्ध में वालियर का है पूरा राजबरिवार जिसमें राजा रामशाथ तमर और उनके दों पुत्र थे शगीद हो गया यहीं पर एक बगीचा बनाया हुआ है और जो इस विद्ध में शगीद हुए थे उनके समारक इसी काम में परे हुए है इस बड़ाई की बिस्विद जानगारी आपको एक फिल्म के त्वारा दी जाएगी आप जब इस कक्ष में सब कुछ देख चुके होंगे तब यह फिल्म और लाइंट और सांड शो शुरू लोंगे तब तक के यह धन्मेबाद